हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? CHANAKYA NITI यूट्यूब चैनल पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। तो आज का वीडियो में बात करते हैं रेलवे के मॉडल सेट नंबर सात की। इंपॉर्टेंट सेट है ये। अगर आप रेलवे एग्जाम की तैयारी करें तो इन सेटों की प्रैक्टिस आप ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन इन्हीं सेटों से पूछे गए हैं और नेक्स्ट जो एग्जाम होंगे यहाँ से आपसे ज़रूर क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा इन क्वेश्चनों की आप प्रैक्टिस कीजिएगा। अगर आप फर्स्ट टाइम चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आइए दोस्तों, बिना देरी किए आज का वीडियो शुरू करते हैं। जिन्होंने पिछला वीडियो नहीं देखा है तो पिछला वीडियो भी आप ज़रूर देखना, क्योंकि उस वीडियो के अंदर हमने रेलवे से संबंधित छः सेट किए थे। छः सेटों के अंदर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन है। ठीक है दोस्तों, तो आइए आज का सेट नंबर सात का फर्स्ट पॉइंट देखते हैं। आपके सामने है, एक पॉइंट अच्छी तरीके से डिस्कस करेंगे। लास्ट तक वीडियो देखेंगे तो आपको साथ साथ सभी क्वेश्चन याद हो जाएंगे। ठीक है, तो फर्स्ट पॉइंट में दिया है, टाइफाइड रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? तो टाइफाइड रोग है जो किस अंग को प्रभावित करता है? ये आंत को। ठीक है, टाइफाइड रोग से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? आंत प्रभावित होता है। ठीक है ना। तो नेक्स्ट पॉइंट आएगा, मधुशाला के रचयिता बताओ। तो मधुशाला किसकी रचना है? हरिवंश राय बच्चन की। तो किसकी रचना है ये? हरिवंश राय बच्चन की मधुशाला रचना है। ठीक है, तो नेक्स्ट पॉइंट है, दाभोल विद्युत परियोजना कौन से राज्य की है? तो दाभोल विद्युत परियोजना कौन से राज्य की है? महाराष्ट्र की। इससे नेक्स्ट है, मार्टिन लूथर किंग ने कौन से आंदोलन को लीड किया है? तो कौन सा आंदोलन चलाया था? रंग भेद विरोधी आंदोलन। ठीक है, मार्टिन लूथर किंग ने रंग भेद विरोधी आंदोलन चलाया था। ठीक है, तो नेक्स्ट पॉइंट है, जिप्सम का रासायनिक नाम बताओ। तो जिप्सम का रासायनिक नाम क्या है? कैल्शियम सल्फेट। तो कैल्शियम सल्फेट जिप्सम का रासायनिक नाम है। तो नेक्स्ट है, शरीर की सबसे सूक्ष्म इकाई कौन सी है? तो कोशिका। ठीक है, शरीर की सबसे सूक्ष्म इकाई कौन सी है? कोशिका है। तो इसे नेक्स्ट क्या है, शरीर में कोलेस्ट्रॉल के कारण, ठीक है ना, क्या हो जाता है? तो दिल का दौरा पड़ता है। अगर शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा ज़्यादा होगी तो दिल का क्या पड़ेगा? दौरा। ठीक है, दिल का दौरा पड़ता है। ठीक है ना, दिल की धड़कनें बढ़ जाती है कोलेस्ट्रॉल की मात्रा से। ठीक है, तो नेक्स्ट पॉइंट आया, ग्रेनाइट कहाँ पर पाया जाता है? आग्नेय चट्टानों में। तो ग्रेनाइट कहाँ पर पाया जाता है? आग्नेय चट्टानों में। सबसे विशालतम रेगिस्तान बताओ, सहारा रेगिस्तान। इसे नेक्स्ट पॉइंट है, मध्यरात्रि का सूर्य की परिघटना है। तो मध्यरात्रि के सूर्य की परिघटना है आर्कटिक वर्त। तो आर्कटिक वर्त है ये मध्यरात्रि के सूर्य की परिघटना।
तो नेक्स्ट पॉइंट है, इसे नेक्स्ट है जो छड़ चुंबक में सर्वाधिक यानी सबसे ज़्यादा चुंबकत्व किसमें होता है? तो ये दोनों दरों में होता है, ठीक है, दोनों दरों में सबसे ज़्यादा चुंबकत्व होता है, ठीक है। इसे नेक्स्ट है प्रोटेस्टेंट आंदोलन की शुरुआत किसने की थी, किसने चलाया था ये प्रोटेस्टेंट आंदोलन है जो ये चलाया था मार्टिन लूथर ने। तो मार्टिन लूथर के द्वारा प्रोटेस्टेंट आंदोलन चलाया गया है। तो ये प्रोटेस्टेंट आंदोलन चलाया मार्टिन लूथर ने। तो नेक्स्ट पॉइंट है हवा में ध्वनि की चाल बताइए। तो हवा में ध्वनि की चाल है सात सौ साठ मील घंटा, ठीक है। हवा में ध्वनि की चाल कितनी है? सात सौ साठ मील घंटा। तो नेक्स्ट पॉइंट है फील्ड मार्शल ई रोमेल। तो फील्ड मार्शल ई रोमेल क्या थे? एक फ्रांसीसी अधिकारी थे, ठीक है, ये फ्रांस के थे। पूछ लेंगे आपसे फील्ड मार्शल ई रोमेल कहाँ के थे? फ्रांस के, ठीक है। तो नेक्स्ट आएगा चलचित्र बनाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? चलचित्र बनाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो ये भारतीय थे दादा साहेब फाल्के। तो दादा साहेब फाल्के चलचित्र बनाने वाले प्रथम भारतीय थे, ठीक है। तो नेक्स्ट आएगा राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम किसमें संकलित है? तो किसमें संकलित है ये? आनंद मठ में। राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम किसमें संकलित है? आनंद मठ में। लुधियाना कौन सी नदी के किनारे पर है? सतलज नदी पर, सतलुज नदी पर लुधियाना बसा हुआ है, ठीक है। तो इसे नेक्स्ट दिया गया है जो रेडियो एक्टिव, तो रेडियो एक्टिव किरणें कितने प्रकार की होती हैं? तीन प्रकार की किरणें होती हैं रेडियो एक्टिव किरणें, ठीक है। तो सेट नंबर आठ का पॉइंट देख लेते हैं फर्स्ट, ठीक है। सेट नंबर आठ पे पहुंच गए। तो सेट नंबर आठ का फर्स्ट पॉइंट है अल्बुर्नियम कि, किसका इतिहासकार था? तो अल्बुर्नियम किसका इतिहासकार था? ये गजनवी का इतिहासकार था, ठीक है। अल्बुर्नियम मोहम्मद, अल्बुर्नियम मोहम्मद किसका इतिहासकार था? गजनवी का, ठीक है। गजनवी के काल विधि का इतिहासकार था, ठीक है। तो नेक्स्ट पॉइंट आता है अम्लीय वर्षा का मुख्य कारक बताओ। तो अम्लीय वर्षा का मुख्य कारक क्या है? सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है, डाइऑक्साइड तथा नाइट्रस ऑक्साइड, ठीक है। तो नाइट्रस ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड क्या है? अम्लीय वर्षा का मुख्य कारक है। तो इससे नेक्स्ट है राज्यपाल को पद करने के लिए भारतीय संविधान में कोई विधि प्रदान नहीं है, कोई भी कानून नहीं है राज्यपाल को क्या करने का, पदच्युत करने का, ठीक है। तो नेक्स्ट पॉइंट आता है सौर सेल सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में क्या करता है? बदलता है। आपसे पूछ लेंगे सौर सेल सौर ऊर्जा को किस ऊर्जा में बदलता है? विद्युत ऊर्जा में। मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, कौन सी ऊर्जा में बदलता है? विद्युत ऊर्जा में। तो इसे नेक्स्ट पॉइंट आता है, इससे नेक्स्ट है जो ओस्टियोलॉजी, तो क्या है ये ओस्टियोलॉजी? किसका अध्ययन है? अस्थियों का अध्ययन है, ठीक है। ओस्टियोलॉजी किसका अध्ययन है? अस्थियों का अध्ययन है। चालुक्य शासक पुलकेशिन द्वितीय ने किसको हराया था? हर्षवर्धन को। बिल्कुल बेसिक प्रश्न है, कई बार रिपीट हो चुका है। चालुक्य शासक पुलकेशिन द्वितीय ने किसको हराया था? हर्षवर्धन को हराया था। तो नेक्स्ट आएगा पोर्ट ब्लेयर। तो पोर्ट ब्लेयर कहाँ पर अवस्थित है? तो पोर्ट ब्लेयर है दक्षिणी अंडमान में, ठीक है, दक्षिणी अंडमान में पोर्ट ब्लेयर अवस्थित है। तो नेक्स्ट पॉइंट है विजयनगर साम्राज्य के पूर्ण उत्थान काल में विजयनगर की यात्रा करने वाला जो इटली का पर्यटक था वो कौन था? निकोलो कोंटी, ठीक है, निकोलो कोंटी था, ठीक है, ये इटली का था विजयनगर साम्राज्य के पूर्ण उत्थान काल में विजयनगर की जिन्होंने यात्रा की थी, ठीक है। तो नेक्स्ट पॉइंट है जो उरी पन बिजली परियोजना है वो कौन से राज्य की है? तो उरी पन बिजली परियोजना जम्मू एवं कश्मीर की, ठीक है। तो नेक्स्ट पॉइंट है भारत में मुद्रा प्रणाली कब जारी हुई थी? तो मुद्रा प्रणाली भारत में कब जारी की गई? उन्नीस सौ सत्तावन के अंदर, ठीक है, पता होना चाहिए मुद्रा प्रणाली भारत में कब आई? उन्नीस सौ सत्तावन के अंदर। भारत विद्या भवन, तो भारत विद्या भवन की स्थापना किसने की? महात्मा गांधी की प्रेरणा से ये उन्नीस सौ अड़तीस में के एम मुंशी ने की थी, ठीक है। भारत विद्या भवन की स्थापना उन्नीस सौ अड़तीस में के एम मुंशी ने, किसकी प्रेरणा लेकर? महात्मा गांधी की प्रेरणा लेकर। तो नेक्स्ट पॉइंट है मुख बरात। तो मुख बरात कौन से देश की गुप्तचर संस्था है ये? मिस्र की। कौन से देश की गुप्तचर संस्था है ये? मिस्र की, ठीक है। तो नेक्स्ट है नर्मदा और ताप्ती नदी कौन सी दिशा में बहने वाली नदी है ये? पश्चिमी दिशा में बहने वाली। नर्मदा और ताप्ती नदी कौन सी दिशा में बहने वाली है? पश्चिमी की ओर बहने वाली नदी। नादिर शाह ने भारत पर कब आक्रमण किया था? सत्रह सौ उनतालीस में। नादिर शाह ने भारत पर कब आक्रमण किया? सत्रह सौ उनतालीस में। तो नेक्स्ट सेट के क्वेश्चन कर लेते हैं। नेक्स्ट सेट है जो ये सेट नंबर नौ, ठीक है। सेट नंबर नौ का फ़र्स्ट पॉइंट है राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव किसके द्वारा किया जाता है? तो कौन से सदस्य राज्यसभा का चुनाव करते हैं? जो राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव राज्य विधानसभा के चुनाए गए सदस्य, ठीक है ना, चुने गए सदस्य क्या करते हैं? राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव करते हैं। तो राज्य विधानसभा के चुने गए सदस्य क्या करेंगे? राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव। तो इससे नेक्स्ट है प्रथम विश्व युद्ध की अवधि में स्वशासन आंदोलन किसने चलाया था? तो किसके द्वारा चलाया गया, किसके द्वारा शुरू किया गया था? श्रीमती एनी बेसेंट एवं तिलक के द्वारा क्या किया गया था? प्रथम विश्व युद्ध की अवधि में स्वशासन आंदोलन चलाया गया था, ठीक है। टीक एवं साल को किस नाम से जाना जाता है? किस नाम से जाना जाएगा? टीक एवं साल को उष्णकटिबंधीय आर्द्र पतझड़ी के रूप में जाना जाता है, ठीक है ना, टीक एवं साल को। इसे नेक्स्ट है, गांधी जी ने सी एफ एंड्यूज को, सी एफ एंड्यूज को दीनबंधु की उपाधि दी थी। पूछेंगे सी एफ एंड्यूज को दीनबंधु की उपाधि किसने दी? महात्मा गांधी जी ने, ठीक है। इससे नेक्स्ट है, 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में नाइटहुड की उपाधि लौटाने वाले कौन थे? रविंद्रनाथ टैगोर। पूछेंगे आपसे जलियांवाला बाग हत्याकांड में 1919 में नाइटहुड की उपाधि किसने लौटाई? तो रविंद्रनाथ टैगोर ने लौटाई थी, ठीक है। तो नेक्स्ट पॉइंट कर लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, इससे नेक्स्ट है जो रेफ्रिजरेटर। तो रेफ्रिजरेटर में कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? फ्रेऑन का, ठीक है, फ्रेऑन का प्रयोग किया जाता है रेफ्रिजरेटर में। तो इसे नेक्स्ट आता है, चाबी वाली घड़ी के कामनी में ऊर्जा कौन सी भरी जाती है, कौन सी संचित होती है? तो ये होगी स्थितिज ऊर्जा, ठीक है, स्थितिज ऊर्जा क्या हो जाएगी? चाबी वाली घड़ी की कामनी में संचित हो रहती है, ठीक है, स्थितिज ऊर्जा। इससे नेक्स्ट है पुलकेशिन द्वितीय। तो पुलकेशिन द्वितीय को किसने पराजित किया था? किसके द्वारा पराजित हुए हैं? नरसिंह वर्मा के द्वारा। और पुलकेशिन द्वितीय ने किसको पराजित किया है? हर्षवर्धन को हराया था, ठीक है ना। तो हर्षवर्धन की हत्या भी पुलकेशिन द्वितीय के द्वारा की गई थी, लेकिन पुलकेशिन द्वितीय किसके द्वारा पराजित हुए हैं? नरसिंह वर्मन के द्वारा, ठीक है, नरसिंह वर्मन के द्वारा ये पराजित हुए थे पुलकेशिन द्वितीय। तो नेक्स्ट पॉइंट है, ग्राम पंचायत चुनाव कराने का निर्णय किसके हाथ में होता है? तो किसके द्वारा किया जाता है ये? राज्य सरकार के द्वारा ग्राम पंचायत चुनाव कराए जाते हैं। ब्रिटेन देश का संविधान बताओ कैसा है? अलिखित। तो भारत का संविधान बताइए कमेंट बॉक्स में कैसा है, भारत का संविधान लिखित है या अलिखित है, ठीक है ना। जिस तरीके से ब्रिटेन देश का संविधान है तो भारत का संविधान कैसा है। तो नेक्स्ट है, नासिक गोदावरी नदी के किनारे पर स्थित है। तो नासिक कौन सी नदी पर है? गोदावरी नदी पर। देव समाज के संस्थापक बताओ, श्री दरालू नायडू थे। कौन थे? श्री दरालू नायडू। स्विट्जरलैंड में कौन सी नागरिकता है? दोहरी नागरिकता, ठीक है ना। तो स्विट्जरलैंड में कौन सी नागरिकता है? दोहरी नागरिकता। इससे नेक्स्ट है, रहीम अकबर के दरबार के क्या थे? प्रसिद्ध कवि। तो रहीम किसके दरबार के कवि थे? अकबर के दरबार के, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में रिपीट हुआ है। माटेंगो चैम्सफोर्ड सुधार था जो कब हुआ ये सुधार? 1919 में, ठीक है। पूछते हैं कई बार, माटेंगो चैम्सफोर्ड सुधार कब हुआ? 1919 के अंदर। तो सेट नंबर 10 देख लेते हैं। सेट नंबर 10 के क्वेश्चन है जो आपके सामने। फर्स्ट पॉइंट है, हाई अल्टीट्यूड रिसर्च लेबोरेटरी। तो लेबोरेटरी है ये, कहाँ पर है ये? गुलमर्ग में, ठीक है। कहाँ पर है ये? गुलमर्ग के अंदर है हाई अल्टीट्यूड रिसर्च लेबरो लेबोरेटरी, ठीक है, लेबोरेटरी है ये।
इसे नेक्स्ट है आरडीएक्स क्या है? बिल्कुल बेसिक है, सभी को पता होगा आरडीएक्स क्या है, एक विस्फोटक, ठीक है ना। सन 1917 में महात्मा गांधी ने भारत के चंपारण से पहला सत्याग्रह आरंभ किया था। पूछेंगे चंपारण सत्याग्रह कब हुआ? 1917 में। किसके द्वारा? महात्मा गांधी जी के द्वारा किया गया था ये। तो नेक्स्ट आएगा इंडिया हाउस की स्थापना। तो इंडिया हाउस की स्थापना लंदन में 1905 में श्यामजी कृष्ण वर्मा ने की थी, ठीक है ना। किसके द्वारा? श्यामजी कृष्ण वर्मा के द्वारा लंदन के अंदर 1905 में, ठीक है। इससे नेक्स्ट आता है इंडियन इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना बताओ किसके द्वारा की गई? रास बिहारी बोस के द्वारा। ये तो पिछले सेट का क्वेश्चन है, पिछले सेट में भी हमने किया था ये प्रश्न। तो नेक्स्ट आता है पुस्तक है ये गुड अर्थ, ठीक है ना। पुस्तक का नाम क्या है? गुड अर्थ। गुड अर्थ के लेखक बताओ, पर्ल एस बक। कौन है? पर्ल एस बक, ठीक है। हरिप्रसाद चौरासिया एक विख्यात बांसुरी वादक थे। तो हरिप्रसाद चौरासिया क्या थे? एक प्रसिद्ध विख्यात थे ये बांसुरी वादक थे, ठीक है। गांधी इरविन समझौता बिल्कुल बेसिक है, सभी को पता होगा, जनरल नॉलेज का बेसिक क्वेश्चन है। पाँच नवंबर 1931 को हुआ है। गांधी इरविन समझौता कब हुआ? पाँच नवंबर 1931 को। तो नेक्स्ट आता है, जब सूर्य पृथ्वी से अधिकतम दूरी पर पहुंचता है तो वो किस नाम से जाना जाता है? अपसौर के नाम से, ठीक है ना। जब सूर्य है पृथ्वी से अधिकतम दूरी पर पहुंचेगा तो किस नाम से जाना जाता है वो? अपसौर के नाम से, ठीक है, अपसौर के नाम से जाना जाता है। इसे नेक्स्ट क्वेश्चन है हैलीविड। तो हैलीविड का भव्य मंदिर की कहाँ पर स्थापित है ये? यह ओयो सालाओं में, ओयो सालाओं में स्थापित है, ठीक है। तो नेक्स्ट आता है भारतीय संविधान के लिए प्रारूप सभा के अध्यक्ष बताओ। बिल्कुल बेसिक प्रश्न है, कई बार रिपीट हो चुका है, ठीक है ना। ये क्वेश्चन तो तकरीबन सभी को आते हैं। भारतीय संविधान के लिए प्रारूप सभा बनाई गई थी, जो प्रारूप समिति बनाई गई थी, ठीक है ना। प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर बी आर अंबेडकर, ठीक है। भारत एवं पाकिस्तान के बीच 10 जनवरी 1966 को कौन सा समझौता हुआ? ताशकंद समझौता। क्वेश्चन पूछ लेंगे आपसे, ताशकंद समझौता है जो किन किन देशों के बीच है ये? भारत और पाकिस्तान के बीच, ठीक है। भारत और पाकिस्तान के बीच ताशकंद समझौता हुआ है 10 जनवरी 1966 को। इसे नेक्स्ट क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है, कई बार पूछा गया। दीन इलाही धर्म की स्थापना किसने की? अकबर ने। कब की थी? पंद्रह में। दीन इलाही धर्म की स्थापना कब की थी? अकबर ने पंद्रह में। तो इसे नेक्स्ट आता है भारत का प्रथम मिसाइल बोट बताओ कौन सा ये? I N Vikrant. I N Vikrant है भारत का प्रथम मिसाइल वोट, ये वोट है। और मिसाइल मैन किसे कहा जाता है? Doctor A P J Abdul Kalam को, ठीक है ना। Missile man doctor A P J Abdul Kalam और बोट है I N Vikrant. तो नेक्स्ट है भारत का ज़्यादा व्यापार किस मार्ग से होता है? समुद्री मार्ग से, ठीक है। भारत अगर ज़्यादा व्यापार करता है तो कौन से मार्ग से करता है? समुद्री मार्ग से। तो नेक्स्ट सेट देख लेते हैं। तो नेक्स्ट सेट है जो उसकी क्वेश्चन है, सेट नंबर ग्यारह ये। सेट नंबर ग्यारह का फ़र्स्ट क्वेश्चन क्या है? महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? आपके सामने है जी के खोखले, जी के खोखले, ठीक है। भारत के दार्शनिक राष्ट्रपति बताओ, डॉक्टर एस एस राधाकृष्णन, ठीक है। डॉक्टर एस राधाकृष्णन क्या थे? भारत के दार्शनिक राष्ट्रपति, ठीक है ना। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये सभी। डॉक्टर एम एस सुब्बालक्ष्मी कौन से क्षेत्र से संबंधित थी? संगीत क्षेत्र से। डॉक्टर एम एस सुब्बालक्ष्मी कौन से क्षेत्र से संबंधित थी? सुब्बालक्ष्मी थी ये, जो ये थी संगीत क्षेत्र से, ठीक है। लोकसभा सत्र कम से कम साल में कितनी बार होता है? दो बार, ठीक है। लोकसभा सत्र जो साल में कम से कम कितनी बार होता है? दो बार होता है, ठीक है। तो नेक्स्ट आएगा, अकबर द्वारा पंद्रह सौ पचहत्तर में बनवाया गया जो इबादत खाना था, ये एक प्रसिद्ध इमारत है फतेहपुर सीकरी का एक भाग, ठीक है। कब बनवाया गया? कई बार पूछा गया है, पंद्रह सौ पचहत्तर के अंदर बनवाया गया ये इबादत खाना, ठीक है। ये एक प्रसिद्ध इमारत फतेहपुर सीकरी का एक हिस्सा है, ठीक है, भाग है। इसे नेक्स्ट है, कंप्यूटर के शब्दावली में रैम का अर्थ बताओ। तो कंप्यूटर की एक शब्दावली है रैम, ठीक है ना, रैम का अर्थ पूछा जाता है तो random access memory, random access memory RAM का अर्थ है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है बिल्कुल बेसिक, गांधी जी का जन्म। तो गांधी जी का जन्म कहाँ पर हुआ था? पोरबंदर के अंदर, ठीक है, पोरबंदर गुजरात में। तो इससे नेक्स्ट आएगा हीमोग्लोबिन क्रोमोटिन का निर्माण के लिए आवश्यक खनिज लवण कौन सा है? लोहा, ठीक है ना। यानी सर्वाधिक हीमोग्लोबिन किसमें पाया जाता है? लोहे में पाया जाता है, ठीक है ना। कई बार क्वेश्चन पूछा गया सर्वाधिक हीमोग्लोबिन किसमें पाया जाता है? लोहे के अंदर। तो हीमोग्लोबिन और क्रोमोटिन के निर्माण के लिए आवश्यक खनिज लवण कौन सा है? लोहा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा, तो रास तनूरा तेल रिफाइनरी, तो रास तनूरा तेल रिफाइनरी कौन से देश में स्थित है? ये स्थित है भाई सऊदी अरब के अंदर, ठीक है ना। सऊदी अरब क्या है? तेल की खान है, ठीक है ना। सबसे ज्यादा तेल कौन से दे, देश में है? सऊदी अरब में, ठीक है ना। तो रास तनूरा तेल रिफाइनरी कहाँ पर है ये? सऊदी अरब के अंदर। बंग भंग आंदोलन, बंग भंग आंदोलन नहीं है, ठीक है। बंग भंग आंदोलन 1905 का उद्देश्य बताओ क्या था? उद्देश्य था पश्चिमी और पूर्वी बंगाल के हिंदुओं का विभाजन और हिंदू मुस्लिम अलगाव से था। क्या उद्देश्य था बंग भंग आंदोलन का? इसका उद्देश्य था पश्चिमी और पूर्वी बंगाल के हिंदुओं का विभाजन करना, हिंदू मुस्लिम अलगाव पैदा करना, ठीक है। ये 1905 के अंदर चला था। पूछ सकते हैं आपसे बंग भंग आंदोलन कब चला? 1905 में।
तो नेक्स्ट पॉइंट आता है, ईसा मसीह का जन्म बताओ कहाँ पर हुआ था? कहाँ पर हुआ था ये? बैतलेहम। कहाँ पर ये हुआ था? बैतलेहम में, ठीक है ना, बैतलेहम। तो बैतलेहम के अंदर ईसा मसीह का जन्म हुआ है, ठीक है। तो इसे नेक्स्ट आता है, अंग्रेजों का सब सबसे पहला संघर्ष किस शासक के खिलाफ हुआ था? तो ये एक मुगल सम्राट था जो औरंगजेब के साथ हुआ था। किसके खिलाफ हुए अंग्रेज सबसे पहले संघर्ष में शामिल किए हुए थे? औरंगजेब के साथ, ठीक है। अंग्रेजों का सबसे पहला संघर्ष मुगल सम्राट औरंगजेब के साथ हुआ था। तो नेक्स्ट है, लोहागढ़ किला किसने बनवाया था? लोहागढ़ किला बनवाया था गुरु गोविंद सिंह ने, ठीक है ना। सिखों के गुरु थे गुरु गोविंद सिंह, लोहागढ़ किला बनवाने वाले, ठीक है। तो नेक्स्ट है, इल्बर्ट बिल विवाद का संबंध बताओ किससे था? इल्बर्ट बिल था जो, इस विवाद का संबंध था लॉर्ड रिपन से। किससे? लॉर्ड रिपन से। तो आज का अंतिम सेट है सेट नंबर बारह, इसकी क्वेश्चन और देख लेते हैं। जो बच्चे लास्ट तक वीडियो देख रहे हैं उनको तो साथ साथ ही याद हो जाएंगे, ठीक है ना। दोबारा वीडियो देखने की जरूरत ही नहीं, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये सभी। तो सेट नंबर बारह का फर्स्ट पॉइंट है, संविधान के अनुसार लोकसभा के स्पीकर को सदन के सभी सदस्य बहुमत द्वारा प्रस्ताव पारित होने पर पद से हटा सकते हैं। बात क्या है, संविधान के अनुसार लोकसभा के स्पीकर को कैसे हटाया जा सकता है? तो कैसे हटाया जा सकता है? जो लोकसभा के सभी सदस्य होते हैं ना, वो बहुमत द्वारा प्रस्ताव को पास करके पारित करते हैं, ठीक है ना। प्रस्ताव लाते हैं और उसको लोकसभा में पारित करवाते हैं, तभी क्या है, लोकसभा के स्पीकर को हटाया जा सकता है। तो नेक्स्ट आएगा, राष्ट्रीय गान प्रथम बार कहाँ पर गाया गया था? कोलकाता के अंदर, ठीक है ना। कोलकाता के अंदर गाया गया था ये सत्ताईस दिसंबर 1911 को। तो आर्गन क्या है? एक निष्क्रिय गैस, ठीक है ना, निष्क्रिय। तो ये कौन सी गैस है? निष्क्रिय, ठीक है ना। कौन सी गैस? ये निष्क्रिय गैस है, ठीक है। तो आर्गन क्या है? एक निष्क्रिय गैस। तो नेक्स्ट आता है, प्रेशर कुकर में भोजन क्या है? जल्दी पकता है। तो प्रेशर कुकर में क्या है, प्रेशर कुकर की खासियत क्या है? भोजन क्या है, ये जल्दी पकाता है, क्योंकि पानी का जो क्वथनांक होता है, क्वथनांक होता है ना, सॉरी क्वथनांक, क्वथनांक क्या शब्द है ये? क्वथनांक। तो ये क्वथनांक होता है जो, वो क्या होगा? ज़्यादा होगा। पानी का क्वथनांक क्या होगा? ज़्यादा होगा, ठीक है ना। तभी क्या है, प्रेशर कुकर में भोजन ज़्यादा पकेगा, ठीक है ना। क्वथनांक क्या होगा? ज़्यादा होगा। तो नेक्स्ट आता है, शिमला सम्मेलन कब हुआ था? तो शिमला सम्मेलन कब हुआ था? 25 जून 1945 को सिकंदराबाद में। ठीक है, कॉलेज ऑफ डिफेंस मैनेजमेंट कहाँ पर स्थित है? सिकंदराबाद के अंदर। शिवाजी के संरक्षक बताओ कौन थे? दादाजी कोंडदेव। कौन थे? दादाजी कोंडदेव शिवाजी के संरक्षक थे। तो नेक्स्ट पॉइंट आता है आपकी स्क्रीन पर, मराठा साम्राज्य का अंतिम पेशवा कौन था? ये बाजीराव पेशवा था। ठीक है, बाजीराव द्वितीय पेशवा। ठीक है, मराठा साम्राज्य का अंतिम पेशवा था। तो नेक्स्ट आता है भारत का राष्ट्रीय फूल, बेसिक सा प्रश्न है, कमल है। ठीक है, तो भारत छोड़ो प्रस्ताव का आलेख किसने बनवाया था, किसके द्वारा बनाया गया था? ये मौलाना अबुल कलाम आजाद के द्वारा भारत छोड़ो प्रस्ताव का आलेख बनाया गया। ठीक है ना। तो नेक्स्ट आएगा रॉकेट या जो रॉकेट एवं जेट है वो किस पर कार्य करता है, किस पर कार्य करता है? ये न्यूटन के तृतीय नियम के सिद्धांत पर कार्य करता है। ठीक है, रॉकेट एवं जेट न्यूटन के तीसरे नियम पर, ठीक है ना, जो तीसरा नियम है न्यूटन का उसके सिद्धांत पर कार्य करते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट आता है भारत में आधुनिक उद्योग धंधों का पादु पादुबारो कब हुआ था? ये अठारहवीं शताब्दी में। भारत में आधुनिक उद्योग धंधों का पादुबारो कब हुआ? अठारहवीं शताब्दी में। तो नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट है जो एंटीमनी का अग्रणी उत्पादक राज्य बताओ, एंटीमनी। तो एंटीमनी का सबसे अग्रणी उत्पादक राज्य है ये उड़ीसा। तो नेक्स्ट है भारत के अंदर जो प्रथम राष्ट्रमंडल खेल, सॉरी भारत के अंदर नहीं, प्रथम राष्ट्रमंडल खेल है जो 1930 में कनाडा के एमी अल्टन है, जो एमी अल्टन शहर, ठीक है, एमी अल्टन शहर में हुए थे ये 1930 में। ठीक है, प्रथम राष्ट्रमंडल खेल। तो संविधान के भाग नौ में किसका उल्लेख है? पंचायतों का उल्लेख है। ठीक है ना, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है ये। संविधान के भाग नंबर नौ में किसकी बात बताई गई है? पंचायतों की बात बताई गई है, पंचायतों का उल्लेख है। ये आज का अंतिम पॉइंट था। तो दोस्तों आज का वीडियो के अंदर भी हमने काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। सेटों के अंदर जो क्वेश्चन दिए गए थे सेट बारह कंप्लीट कर लिए हैं। तो जिन्होंने पिछला वीडियो भी नहीं देखा था, पिछला वीडियो भी आप ज़रूर देखिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा प्लीज़ वीडियो शेयर करें। फर्स्ट टाइम चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।